प्रणाम प्रिये विद्यातियों, मैं आपकी हिंदी शिक्षी का विजय लक्षमी हूँ, आए हम आज सात्वी कक्षना का पहला पध्य है, पढ़ना है जी पढ़ना है, इस पध्य के बारे में पढ़ाई करते हैं, इस पध्य का कवी का नाम है चंद्रपाल सिम्ह यादव मयक आईए हब इस पध्य में हमें क्या सीख मिलता है, देखेंगे, पढ़ने के लिए कोई आयू नहीं होता है, पढ़ना हमारे जीवन के लिए बहुती महत्वपुण होता है, इसलिए हमें केवल परिक्षा की द्रिष्टी से नहीं पढ़ना चाहिए, ग्ञाना विवृद्ध के लिए ग्णानार्जन के लिए हमें पढ़ना चाहिए ऐसे हम लोग पढ़े तो हमें जीवन में आगे बढ़ सकते हैं जीवन में आगे बढ़ने के लिए हमें खूब नौलेज होना चाहिए उस नौलेज के लिए हमें क्या करना है यहां पढ़ना है कभी क्या कहते हैं कि इस पद्य में हमें समस्ते हैं चलिए अब इस पद्य का साराम्ष क्या है दिखेंगे पढ़ना है जी पढ़ना है हमको उपर चड़ना है मैं बोली पढ़ने के लिए हमें क्या मिलता है पढ़ने का फाइदा क्या है पढ़ना हमारे जीवन के लिए बहुत भी महत्वपूर्ण होता है अवश्यक बनता है किस इसलिए हमको जीवन में उपर चड़ना है, आगे बढ़ना है, हमारे जीवन में हमें आगे बढ़ने के लिए खूब नौलेज होना चाहिए, ज्यानार्जन होना चाहिए, ज्यान के अभिवृद्धी किसे होता है, पढ़ने से होता है, इसलिए हमें पढ़ना है, जीवन में आगे बढ़ने के लिए हमें पढ़ना है, थोड़े दिन की बात और है, जमकर खूब पढ़ेंगे हम, सिर्फ तोड़े दिन की बात है, हम लोग तोड़े दिन की कुछ दिन की बात है, इसलिए हमें क्या करना है, जमकर, जमकर मतलब दृड़ता से, स्थिर से हमें मन से पढ़ सिर्फ तोड़े दिन की बात है एक्जाम के लिए हमें क्या करना है खूब पढ़ना है खूब का मतलब क्या होता है बहुत ज्यादा ज्यादा दृड़ता से हमें क्या करना है पढ़ना चाहिए इंतहान में ताल ठोंक कर कुष्टी खूब लड़ेंगे हम इंतहान मतलब क्या है परिक्षा एक्जाम इंतहान में ताल ठोंक कर ताल ठोंक कर मतलब लडने के लिए तयार होकर कभी यहां कह रहे हैं कि इंतहान को आप युद्ध समझो युद्ध में हमें कैसे लडते हैं वैस यह हमें एक्जाम में भी लड़ना चाहिए युद्ध में लड़ने के लिए कैसे तयार होते हैं ने वैसे हमें जीवन में जीत के लिए वहां युद्ध में जीत के लिए वहां लड़ते हैं हमें एक्जाम में जीवन की एक्जाम में परिशा में जीवन लाइफ के लिए हमें क्या करना है लड़ना है fight करना है ऐसे हम कभी यहां कह रहे हैं कि इंतखान में आप तयार होकर लड़ने के लिए तयार होकर आप क्या करना है उसके साथ लड़ना चाहिए अच्छा से आप लोग exam लिखना चाहिए पास इंतखान करना है पढ़ना है जी पढ़ना है पास इंतखान करना है कैसे आप लोग अच्छी से आसान से पढ़े तो आप लोग क्या अच्छी से पढ़े तो आपको उतना आसान नहीं होता है पास इंतखान करना है आप लोग क्या करते हैं तब exam रहे तो आप लोग tension आता है कब टेंशन आते हैं आप लोग कब पढ़ाई नहीं करते हैं तब आपको टेंशन आता है खूब आप ज्यादा पढ़े रहे तो आपको टेंशन नहीं रहता है कब इंतहान मैं पूरा तयार हूँ लिखने के लिए ऐसे आपको मन से पड़े तो क्या होता है धर नहीं होता है एक्जाम के लिए डर नहीं होता है इसलिए कभी यहां क्या कह रहे है पास इंतहान करना है पढ़ना है जी पढ़ना है एक्जाम के बाद आपको क्या आता है गर्मी की चुटी मतलब क्या होता है सम्मर हॉलिडेस सम्मर हॉलिडेस में आप लोग क्या करते है बाहर जाते हैं घूमने कहां कहां आप लोग पार्क जाते हैं कही लोग तूसरे हिस्टोरेकल प्लेस देखने जाते हैं मंदिर जाते हैं खूब फिलम जाते हैं खूब क्या होता है मोज करते हैं मजे करते हैं मस्ती करते हैं एक्जाम के बाद आपको ये दिन अच्छा दिन आता है आपको मज़ा करने के लिए पिक्चर भी जाते हैं पिकनिक भी जाते हैं और होंगे तब मस्ती के दिन आते हैं इसलिए कभी यहां कहर रहे हैं कि फिर गर्मी के चुटी आते हैं तब आप लोग फूब ज्यादा मोज करते हैं, मस्ती करते हैं, और पिक्चर जाते हैं, पिकनिक जाते हैं, मंदिर जाते हैं, कई भी आप लोग क्या करते हैं, फूब मजे करते हैं, महनत से क्या धरना है, हमें धर नहीं होता है परिश्रम से हमें क्या करना है खाम करना है पढ़ाई करना है महनत का पल हमेशा मीता होता है यहां बात आपको समझ में आना होगा महनत से हमें नहीं डरना है पढ़ना है जी पढ़ना है तिक है और नेक्स्ट पापा मम्मी से लेते हैं पालों की, तो सदा मदद करते भगवान, जीवन पद पर चड़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, फिर गर्मी के चुटी आते हैं, मजे करते हैं, मोज करते हैं, आप क्या महनत करते हैं नहीं, वहां फल मीठा होते हैं यहाँ, कैसे, पापा मम्मी को आप लोग अच्छे अंक लिए तो आपके पापा ममी ने क्या देते हैं इनाम देते हैं इनाम मतलब गिफ्ट पुरसकार आपके लिए क्या देते हैं पुरसकार गिफ्ट देते हैं खूब आप क्या क्या पूछते हैं उसे वो सब आपके लिए तयार रहता है यही है महनत का फल मीठा होता है मैं बोली उने महनत करने वालों की तो सदा करता है मदद बगवान केसे आप लोग महनत करके कौन काम करता है मन से कौन काम करता है उसके साथ कभी भी बगवान साथ देता है मदद मतलब क्या है help सहाई यहां आप महनत से काम किये तो बगवान आपके साथ सदा रहता है आपका मदद करता है इसलिए हमें परिश्रम से नहीं डरना है महलत से नहीं डरना है महनत से हमें काम करना चाहिए पापा मंभी यह हमारे बगवान जैसे बगवान के रूप है वो भी कुश होते हैं आप लोग अच्छी मांपस लिए तो हो भी खुश होकर आपको खूब इना देखते हैं जीवन पत पर छड़ना है जीवन पत आपका लाइफ सीधा रास्ते में चलना चाहिए पत मतलब मार्ग रास्ता आपका रास्ता केसे रहना जीवन का रास्ता सीधा रास्ता रहना है गलत नहीं रहना है उसलिए हमें केसे रास् जीवन पर चढ़ना है, जीवन में हमें आगे बढ़ने के लिए जीवन में अच्छा मार्ग लेने के लिए हमें क्या करना है, खूब नौलेज हमें जरूरत होता है, खूब नौलेज के लिए जरूर होता है, ग्ञानार्जन होना चाहिए, वैसे ग्ञानार्जन हमें मिलने के लिए हमें क्या खरना है पढ़ना है जी पढ़ना है कभी इसलिए यहां कहे रहे हैं कि आपको जीवन में अच्छे मार्ग अच्छे सीधा रास्ता जीवन हमारा जीवन आगे बढ़ने के लिए अच्छे रास्ता मिलने के लिए हमें खूब पढ़ना चाहिए कभी भी पढ़न पढ़ना है उम्मीद है कि बच्चों आपको यहां पद्य समझ में आया होगा धन्यवाद